तो यहाँ हमारे पास एक सिस्टम ऑफ इक्वेशन है। एक इक्वेशन में तीन टी जमा चार जी बराबर हैं छः के, जबकि दूसरी में नेगेटिव छः टी जमा जी बराबर हैं छः के। अब सिस्टम ऑफ इक्वेशन को हल करने के बहुत से तरीके हैं। हम इसको ग्राफ की मदद से भी हल कर सकते हैं, सब्सटीट्यूशन यानी मुतबादिल तरीके से भी इसको हल किया जा सकता है। लेकिन भाई जब इक्वेशंस में कोई एक वेरिएबल के कोएफिशिएंट्स ऐसे लग रहे होते हैं कि उन दोनों को इक्वेशंस में से काटा जा सकता है, तो उस सूरत हाल में हम एलिमिनेशन का तरीका इस्तेमाल कर लेते हैं, यानी ख़ात्मे का तरीका। और ऐसा लग रहा है कि इस सिस्टम ऑफ इक्वेशन के लिए वो ही मुनासिब रहेगा। तो चले काम शुरू करते हैं। भाई यहाँ टी के कोएफिशिएंट से हम कुछ उम्मीद लगा सकते हैं। तो तीन टी है इधर और यहाँ है नेगेटिव छः टी। ये दोनों फ़िलहाल तो आपस में नहीं कट सकते, लेकिन हाँ अगर इस तीन टी को हम दो से ज़रब दे दें तो ये पॉजिटिव छः टी के बराबर हो जाएगा। और फिर जब हम इन दोनों इक्वेशंस को जमा करेंगे आपस में तो ये दोनों कट जाएंगे और यूं हमारे पास इक्वेशन में सिर्फ एक वेरिएबल रह जाएगा और उसकी कदर तो हम आराम से मालूम कर सकते हैं। अच्छा, अब ख़याली पुलाव पकाना बंद करते हैं और काम शुरू करते हैं। अब बात यह है कि हम सिर्फ इस तीन टी को तो दो से ज़रब नहीं दे सकते, क्योंकि भाई ये एक इक्वेशन है और इसकी बराबरी हमें कायम रखनी होगी। तो इक्वेशन की बराबरी को कायम रखने के लिए हमें इक्वेशन के दोनों हिस्सों को दो से ज़रब देना होगा और जब हम ऐसा करेंगे तो ये टर्म बराबर हो जाएगी पॉजिटिव छः टी के जमा दो ज़रब चार जी बराबर हो जाएंगे आठ जी के और ये हिस्सा बराबर हो जाएगा दो ज़रब छः यानी बारह के। अच्छा, ये इक्वेशन यूं ही आ जाएगी, यानी नेगेटिव छः टी जमा जी अभी भी छः के ही बराबर होगी। और अब अगर हम इन दोनों इक्वेशंस को आपस में जमा कर दें तब हमें क्या मिलेगा? बल्कि आगे बढ़ने से पहले ज़रा एक बार फिर दोहरा लें कि ये दोनों हिस्से एक दूसरे के बराबर हैं और ये दोनों हिस्से भी एक दूसरे के बराबर हैं। तो अगर हम इस पूरी चीज़ को जमा कर देते हैं इस हिस्से में और इस हिस्से को जमा कर दें इस हिस्से में, तो ये सब करने से इक्वेशन की बराबरी पे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा होगा, क्योंकि असल में हमने एक जैसी कदर ही इक्वेशन के दोनों हिस्सों में जमा की है और ऐसा करने से इक्वेशन का जो तवाज़ुन है वो कायम रहता है। हाँ, तो अब ज़रा वापस इनको आपस में जमा करने पे आते हैं। इन दोनों को आपस में जमा करेंगे तो ये दोनों आपस में कट जाएंगे और आठ जी जमा जी बराबर हो जाएगा नौ जी के और ये हिस्सा बराबर हो जाएगा बारह जमा छः यानी अठारह के। तो भाई अब इस इक्वेशन में सिर्फ एक ही वेरिएबल है और इस वेरिएबल की कदर जानने के लिए हमें इसको बाकी की सारी टर्म से अलग करना होगा और इसके लिए हम इक्वेशन के दोनों हिस्सों को नौ से तकसीम कर देंगे।
ये दोनों आपस में कट जाएंगे और यहाँ सिर्फ g रह जाएगा, जबकि ये बराबर हो जाएगा दो के। और अब g की इस कदर को हम इनमें से किसी भी इक्वेशन में डालकर t की कदर मालूम कर सकते हैं। तो इस इक्वेशन को चुन लेते हैं। यहाँ नेगेटिव छः टी जमा दो बराबर हो जाएंगे छः के। टी की कदर जानने के लिए हमें इसको बाकी की हर टर्म से अलग करना होगा। तो इसके लिए सबसे पहले तो हम दो को यहाँ से हटा देते हैं, लेकिन हाँ याद रहे कि हमें इक्वेशन की बराबरी भी कायम रखनी है, इसलिए दो को हम इक्वेशन के दोनों हिस्सों से माइनस करेंगे। ये दोनों आपस में कट जाएंगे और यहाँ नेगेटिव छः टी रह जाएगा और इक्वेशन की दूसरी तरफ छः माइनस दो बराबर आ जाएगा चार के। अच्छा, अब टी को मज़ीद अलग करते हैं और इसके लिए हम इक्वेशन के दोनों हिस्सों को नेगेटिव छः से तकसीम कर देंगे ताकि ये अलग भी हो जाए और इक्वेशन का तवाज़ुन भी बरकरार रहे। ये दोनों आपस में कट जाएंगे और यहाँ आ जाएगा नेगेटिव दो बटा तीन। भाई इन दोनों ही वेरिएबल्स की इकदार हमने मालूम कर ली है, लेकिन एक दफ़ा ज़रा इसको परख भी लेते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं। और अपने जवाबात को परखने के लिए हम इस इक्वेशन में t की जगह नेगेटिव दो बटा तीन डाल देंगे और g की जगह डाल देंगे दो, और फिर देख लेंगे कि ऐसा करने से इक्वेशन के दोनों हिस्से अभी भी बराबर आ रहे हैं या नहीं। तो भाई ये दोनों तो आपस में कट जाएंगे और पीछे रह जाएगा नेगेटिव दो। अच्छा, चार ज़रब दो बराबर होते हैं आठ के। आठ में से जब हम दो माइनस करेंगे तो हमारे पास छः ही आ जाता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जी और टी की इकदार बिल्कुल ठीक निकाली है हमने।